SEOs, digital marketers, content creators, bloggers, vloggers, हम सभी लोग जो गूगल सर्च इंजन के भरोसे कंटेंट को क्रिएट करते हैं, अपने कंटेंट को प्रमोट करते हैं, बिजनेसेस को प्रमोट करते हैं, वो सभी नोटिस कर रहे हैं कि गूगल के सर्च रिजल्ट्स की क्वालिटी खराब होती जा रही है, उसमें बहुत डिग्रेडेशन आ चुका है। फीचर स्निपेट से शुरू हुई ये कहानी बहुत सारे अलग-अलग एआई एलिमेंट्स तक आ चुकी है, जहां पर गूगल सर्च रिजल्ट्स से ऊपर अपने ही कुछ अलग एलिमेंट्स दिखाता रहता है। गूगल के एग्जीक्यूटिव्स के हिसाब से ये यूजर के एक्सपीरियंस को इंप्रूव करते हैं, वेबसाइट ओनर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वेबसाइट के ट्रैफिक को खा जाते हैं और जो नॉर्मल यूजर है वो इन रिजल्ट से सेटिस्फाइड नहीं है। इसीलिए गूगल सर्च के किसी भी कम्युनिकेशन के रिप्लाई में, चाहे वो Twitter हो चाहे वो वीडियो हो, उसके नीचे सब लोग यही कहते रहते हैं कि सर्च रिजल्ट्स को क्या हुआ है, गूगल के सर्च रिजल्ट की क्वालिटी खराब क्यों होती जा रही है। नाउ काफी दिनों से लोगों के दिमाग में क्वेश्चन चल रहा था कि आखिर ये जो एआई वाला एक्सपेरिमेंट है इसका क्या होगा, गूगल sge के साथ में क्या करने जा रहा है, या लोग इसको किस तरह से लेंगे, परसीव करेंगे, इसका क्या आगे फ्यूचर होने वाला है। और इन सारे सवालों का जवाब गूगल ने अपने आईओ इवेंट में 14 मई 2024 को खुद ही दे दिया है। और गूगल ने अनाउंस किया है कि जो गूगल सर्च है उसका एक नया युग चालू होने वाला है, एक नया एरा चालू होने वाला है, जिसे जेमिनाई एरा वो खुद से नाम दे रहे हैं। नाउ ये जेमिनाई एरा क्या है, ये कैसा लगने वाला है, इसमें क्या चीजें खास होंगी, क्या चीजें नहीं होंगी और क्या चीजें जा रही हैं, इन सभी के बारे में बात करेंगे आज की वीडियो में। Hello everyone, I am Amit Tiwari from Amit Tiwari dot net और आज की वीडियो में हम गूगल सर्च के नए एरा जेमिनाई एरा के बारे में बात कर रहे हैं। डोंट ब्लेम मी, मैं ये नाम नहीं दे रहा हूं, ये गूगल का खुद का दिया हुआ नाम है, तो हम सबको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। सो आईओ 2024 में गूगल ने बहुत सारे चेंज किए। करीब 2 घंटे के आसपास का ये इवेंट था जिसमें सुंदर पिचाई ने खुद ही बताया है कि 120 टाइम उन्होंने एआई वर्ड को यूज किया है। आई मीन ठीक है, 2023 के बाद ये जो पूरा टाइम है टेक्नोलॉजी स्पेस में एक्चुअली में एआई एक बज़वर्ड है, जहां पर एआई का एक्चुअल यूज नहीं हो रहा है वहां पर भी लोग एआई को चिपका कर अपने प्रोडक्ट पर ज्यादा इन्वेस्टमेंट लेकर आ रहे हैं। It's fine, Google has been an AI pioneer for very long time, but what's surprising is that कि गूगल इस एआई को कई जगहों पर ओवर यूज कर रहा है और इसके बुरे रिजल्ट दिखाई दे रहे हैं। इसके बावजूद गूगल स्टॉप नहीं मार रहा है, बल्कि और ज्यादा स्पीड पे एक्सेलरेटर दबा रहा है। तो जो सबसे पहला चेंज गूगल लाने वाला है वो है SGE रिलेटेड। गूगल sge यानी कि सर्च जनरेटिव एक्सपीरियंस, इसके साथ में लोगों का एक्सपीरियंस कुछ खास नहीं था, इसीलिए गूगल ने इसका नाम बदलकर AI Overviews कर दिया है। सही सुना है आपने, गूगल ने sge को AI Overviews का नाम दे दिया है और अब ये अपने आप में कोई एक्सपेरिमेंट नहीं है, इसे यूएस में कल ही लॉन्च कर दिया गया है। कोई भी यूजर यूएस में अगर सर्च करता है गूगल पर तो उसे AI Overviews दिखाई देंगे हर एक सर्च रिजल्ट से ऊपर। सिर्फ इतना ही नहीं, आने वाले कुछ महीनों में पूरी दुनिया में AI Overviews को लॉन्च कर दिया जाएगा और गूगल का अपना खुद का एस्टिमेट है कि इस साल के एंड तक 1 बिलियन से ज्यादा ह्यूमंस AI Overviews को देख रहे होंगे पर डे। सो, आपके ऑर्गेनिक सर्च रिजल्ट से ऊपर एड्स और एड्स के साथ ही में AI Overviews दिखाई देंगे हर तरह की सर्च के लिए, वो आपके सर्च ट्रैफिक को खाने जा रहे हैं। AI Overviews में गूगल टॉप रैंकिंग वेबसाइट से कंटेंट को निकाल कर एक मिशमैच सा आंसर बनाएगा, खुद के अपने जेमिनाई पावर्ड आंसर बनाएगा और उसमें जो टॉप रैंकिंग वेबसाइट है उनके स्निपेट्स दिखाए जाएंगे। यूजर अगर उन स्निपेट पर क्लिक करता है तो यूजर उस उन वेबसाइट्स पर जा सकता है, देख सकता है। बट ये देखने वाली बात होगी कि गूगल आखिर कैसे इस तरह वेबसाइट्स को प्रमोट करता है, क्या रैंकिंग फैक्टर होने वाले हैं। और जो नंबर दो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि आखिर वेबसाइट ओनर इस तरह के AI Overviews जब भी उनकी वेबसाइट दिखाई देती है उसको किस तरह से देख पाएंगे। क्या ये एनालिटिक रिलायबल रहेगा, एक्यूरेट रहेगा, इंप्रेशन, क्लिक और जो सीटीआर है उसकी इंफॉर्मेशन कितनी मिलेगी, इससे वेबसाइट की ट्रैफिक पर कितना असर पड़ने वाला है, ये आगे आने वाले फ्यूचर में ही पता लग पाएगा हमें। इस AI ओवरव्यू में रैंक करना चाहते हैं अगर आप अपनी वेबसाइट, तो इसके लिए एक नहीं बल्कि तीन फैक्टर्स हैं जिनके बारे में हम आगे आने वाले एक डिफरेंट सेपरेट वीडियो में बात करेंगे, बिकॉज अपने आप में वो काफी बड़ा टॉपिक हो जाएगा। बट अभी इस AI ओवरव्यू के अलग अलग इंडस्ट्रीज पर पड़ने वाले इंपैक्ट को भी देख लेते हैं। इमेजिन करिए कि आप एक लोकल बिजनेस के लिए seo कर रहे हैं और अभी आप फिलहाल रैंक करने की कोशिश करते हैं top dentist in your city या best dentist in your city या best dentist near me. Now जो गूगल का ये AI ओवरव्यू है वो यूजर की कोई भी ऐसी क्वेरी जिसमें किसी भी टाइप के लोकल बिजनेस को इन्वॉल्व किया जा सकता है उसके बारे में मल्टी स्टेप रीजनिंग करके और ये पता लगा सकता है कि कौन सा ऐसा बिजनेस है जो इस पर्टिकुलर यूजर के लिए सही रहेगा, इसकी लोकेशन के सबसे पास में भी है, उसकी ओपनिंग टाइम मैच कर रही है और उसके बेस पर जो लोकल सर्च रिजल्ट्स हैं उनको AI ओवरव्यू के साथ में दिखा देगा और यूजर और बिजनेस के बीच का जो मैप है उसको भी सर्च रिजल्ट्स में इस तरह से प्रोमिनेंटली दिखा सकता है। नाउ ये सुनने में बहुत अच्छा लगता है लेकिन इस पार्ट में बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। लोकल सर्च रिजल्ट्स अभी भी परफेक्ट नहीं है। अभी भी कई बार ऐसी स्पैम लिस्टिंग्स दिखाई देती हैं जो यूजर की क्वेरी से मैच नहीं करती हैं, जिनमें आर्टिफिशियल फेक खरीदे हुए रिव्यूज होते हैं या फिर उसके नाम में सिर्फ कीवर्ड लगा होता है, वो एक्चुअली में आ, सही बिजनेस नहीं होता है। कई बार हम मेडिकल क्वेरीज के लिए देखते हैं कि ऐसे बिजनेसेस रैंक कर रहे होते हैं जो एक्चुअली में लीड जनरेशन कंपनीज हैं, जिनका कोई रियल क्लिनिक नहीं है, वो रियल डॉक्टर नहीं है। सो, इस तरह के चैलेंजेस से गूगल का ये जो AI ओवरव्यू है कैसे निपटेगा, कैसे यूजर को सही रिजल्ट मिलेंगे, इस बारे में अभी बहुत सारे डाउट हैं। लेकिन लोकल सर्च रिजल्ट्स इकलौते टाइप के सर्च रिजल्ट्स नहीं है जिन्हें AI ओवरव्यू डिस्टर्ब करने जा रहा है। लोकल सर्च रिजल्ट्स के अलावा ट्रैवल और फूड रिलेटेड क्वेरीज पर google AI को इतना ज्यादा डोमिनेट करने जा रहा है कि जो फर्स्ट पेज होगा वो पूरा का पूरा पेज ही एआई जनरेटेड है। इसमें अलग अलग स्टेप में अलग अलग हेडलाइंस के अंदर बहुत सारे अलग अलग टाइप का कंटेंट रहेगा जिसे गूगल सर्च क्वेरीज के साथ में दिखाएगा। फॉर एग्जाम्पल लेट्स से कि अगर कोई सर्च कर रहा है कि उसे न्यूयॉर्क घूमने जाना है या दुबई घूमने जाना है, तो आइटनरी प्लान करने से लेकर कहां पर टिकट बुक करनी है, कहां पर जाना है, किन किन जगहों पर उसे ट्रैवल करने के लिए जाना चाहिए, कहां पर खाना चाहिए, ये सारी की सारी क्वेरीज, इन सब के रिजल्ट्स एक बार में आपके AI ओवरव्यू के अंदर दिखाई देंगे, जो गूगल सर्च रिजल्ट्स के पहले पन्ने को पूरी तरह से कवर कर लेगा।
ये सुनने में बड़ा अगेन एक्साइटिंग लगता है यूजर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन हम जानते हैं कि गूगल इस तरह की जितनी भी क्वेरीज के लिए सर्च रिजल्ट्स देता है वो हमेशा परफेक्ट नहीं होती हैं, कई बार उसमें रिपीटेड कंटेंट होता है। Google is still not the content creator, वो कंटेंट अभी भी जो नॉर्मल वेबसाइट्स हैं, कंटेंट क्रिएटर्स हैं, उनके प्लेटफॉर्म से चुराने वाला है। उनका उनका अपना वर्ड है इंस्पायर होने वाला है, लेकिन वो चुराने वाला है। और ये रिजल्ट कैसा है उसकी क्वालिटी के बेस पर ही AI Overviews की क्वालिटी भी डिपेंड करेगी। सो, अगर आप ट्रैवल या फूड रिलेटेड वेबसाइट्स को, ब्लॉग्स को मैनेज करते हैं, उन्हें रन करते हैं, सो I don't know कि ये जो नया सर्च अपडेट है ये आपकी वेबसाइट के ऊपर कितना इंपैक्ट करने जा रहा है, लेकिन उसका नेगेटिव इंपैक्ट होगा जरूर। नाउ अगर गूगल सर्च की हेड लिज रीड की बात माने तो this is just first step. ये लोकल सर्च रिजल्ट्स तक लिमिटेड नहीं रहेगा, ट्रैवल और फूड तक लिमिटेड नहीं रहेगा, बाकी अलग अलग इंडस्ट्रीज में भी AI Overviews ज्यादा से ज्यादा पुश किए जाएंगे। नाउ ये AI ओवरव्यू क्योंकि एक नया फीचर है और इसकी क्वालिटी अभी sge के अंदर भी उतनी ज्यादा ट्रस्टवर्दी नहीं थी, तो पूरी दुनिया में जब ये एक साथ नॉर्मल लोगों के लिए लॉन्च कर दिया जाएगा तो इसकी क्वालिटी कैसी होगी, इसकी एक्यूरेसी कैसी होगी, उसके बारे में कोई भी श्योर नहीं है, नॉट इवन गूगल भी श्योर नहीं है। इसीलिए गूगल ने अनाउंस किया है कि एक नए टाइप का सर्च फिल्टर लॉन्च किया जा रहा है जिसे बोला जाएगा वेब। सो अगर आप अभी नॉर्मल गूगल पर जाकर कुछ भी सर्च करें तो आपको एक ऑल नाम का टैब दिखाई देता है। बाय डिफॉल्ट जो आपके सर्च रिजल्ट्स होते हैं वो यहाँ पर ऑल नाम की टैब पर ही लैंड करते हैं, जहां पर आपको वेबसाइट्स के लिंक दिखाई देते हैं। अगर आप इमेज देखना चाहते हैं सर्च रिजल्ट्स में तो आप इमेज नाम का फिल्टर यूज करते हैं। अगर आप वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप वीडियो नाम का फिल्टर यूज करते हैं, या न्यूज नाम का फिल्टर यूज करते हैं, या फिर शॉपिंग नाम का फिल्टर यूज करते हैं। सिमिलरली गूगल एक वेब नाम का फिल्टर नया लॉन्च कर रहा है, तो अगर किसी यूजर को ये AI Overviews नहीं देखने हैं, उसे नॉर्मल पुराने क्लासिकल गूगल सर्च रिजल्ट्स देखने हैं, तो वो वेब बटन पर क्लिक कर सकता है और फिर इसके बाद जो पुराने स्टाइल के अभी जो राइट now default है उस टाइप के सर्च रिजल्ट दिखाई देंगे, जहां पर कोई भी एआई वाला ओवरव्यू नहीं होगा। एंड I hope कि वो एक ऐसा फिल्टर ही बना दे जिसमें रेडिट और कोरा भी गायब कर दिया जाए, ताकि सिर्फ लोगों को नॉर्मल वेबसाइट्स दिखाई दें। ये AI ओवरव्यू, ये कोरा, ये रेडिट, ये उन्हीं को मुबारक है, नॉर्मल लोगों को नॉर्मल सर्च रिजल्ट्स देखने दो। तो आगे आने वाला टाइम काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है। हमें देखना होगा कि लोग अपने आप में, जो नॉर्मल लोग हैं, जो लोग गूगल को गूगल बनाते हैं और हम SEOs को SEOs बनाते हैं, वेबसाइट ओनर्स को एक रीजन देते हैं कि वो लोग गूगल पर फोकस करें, उसके ट्रैफिक पर फोकस करें, उन लोगों का एक्सपीरियंस कैसा रहता है। अगर लोगों का एक्सपीरियंस खराब होता है इस AI Overviews के साथ में, तो मे बी ये जो वेब वाला पार्ट है वो अगेन दोबारा से आ जाएगा सामने। और देखते हैं आखिर आगे आने वाले टाइम में कैसी चीजें करवट लेती हैं। नाउ अगर आप ट्रैवल, फूड या किसी भी और निश में ब्लॉगर हैं, कंटेंट क्रिएट करते हैं या वीडियो क्रिएट करते हैं और आपको लगता है कि भाई आखिर मेरे अपनी वेबसाइट का फ्यूचर क्या होने वाला है, मेरे ब्लॉग का फ्यूचर क्या होगा, ये कितने लोग होंगे जो वेब वाला फिल्टर यूज करेंगे, इन्हें कौन बताएगा कि वेब फिल्टर जाकर यूज करो, वहां पर मेरी वेबसाइट दिखाई देगी। इसके लिए भी तो कोई आदमी आपकी वेबसाइट पर आएगा तभी तो आप बता पाओगे कि भाई वेब वाला फिल्टर यूज करो। तो अधिकतर ट्रैफिक तो ऑल पर आने वाला है, तो क्यों मैं अपना ब्लॉग बनाकर रखूं, क्यों वेबसाइट पर काम करूं? वेल, अभी भी जेमिनाई कितना भी पावरफुल हो जाए, लेकिन ये कंटेंट तो इसे वेबसाइट से ही चाहिए होगा। जो टॉप रैंकिंग वेबसाइट है, जो अच्छी वेबसाइट्स हैं, वो अभी भी AI Overviews में भी टॉप पर दिखाई देंगी। और बिकॉज ये जो AI Overviews वाला पार्ट है, ये नए यूजर्स को, नए सर्च यूजर्स को भी अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकता है और इसका मतलब है कि आपको और भी ज्यादा ट्रैफिक मिल सकता है। सो इस AI Overviews में कैसे अपनी वेबसाइट को पुश करना है, कैसे अपने ब्लॉग को पुश करना है, कैसे इस ब्लॉग को प्रमोट करना है, ज्यादा रैंक यहाँ से लेनी है, ज्यादा ट्रैफिक यहाँ से लेना है, ये हम देखते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए प्रैक्टिस करते रहिए, सीखते रहिए। ये रैंकिंग सिग्नल अभी बहुत जरूरी है। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from tiwari.net and I will see you next time. Take care.